नमस्कार, मैं डॉक्टर संजीवनी सीतल टोंग से संजीवन गर्ब संसकार के इसे टूप चनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ गर्मियों के सीजन में जब कच्चा आम आता है, कच्चे आम का नाम लिया कि मुझ में पानी आ जाता है और यदी गर्भावस्ता हो तो ऐसे में खटा खाने का मन भी होता है और जी ललचाता है कच्चे आम को खाने के लिये लेकिन गर्भवती के मन में हर समय यह डर बेठा होता है कच्चे आम को खाने को लेकर और हो भी क्यों ना क्योंकि घर में बड़े बुजुर्ग यदी है तो वहाँ आपको कच्चे आम को खाने के लिए मना करते है लेकिन आज हम इस बात को क्लियर करेंगे यदी आप प्रेगनसी में सेकेंड या थर्ड ट्रैमिस्टर में हैं तो आप कच्चे आम का सेवन कर सकती है जो की बिल्कुल भी नुकसान दे नहीं होता है कच्चे आम के सेवन से कई सारे फायदे गर्भवती और उसके शिशू को मिल सकते हैं लेकिन ध्यान रहे आपको कच्चे आम को संतुलित मात्रा में ही खाना है जैसे एक से दो small pieces कच्चे आम की आप खा सकती है pregnancy के दोरान कच्चे आम खाने के कई सारे फायदे गर्भवती और उसके शिशु को मिलते है क्योंकि कच्चे आम में vitamin C, calcium, magnesium, copper, sodium, zinc, phosphorus, potassium अच्छी मातरा में पाया जाता है इसके अलावा folate भी कच्चे आम में पाया जाता है तो आईए देखते हैं गर्भवती कच्चे आम को खाती है तो उसे कौन-कौन से benefits मिलते है जैसे के हमने अभी देखा vitamin C का अच्छा source है कच्चा mango और vitamin C यदि शरीर में अच्छी मातरा में रहे तो calcium की कमीट नहीं होती है दूसरा benefit यदि आपको acidity या पेट में जलन जैसे समस्या हो रही है या पाचन संबन्दी कोई भी परिशानी आपको हो रही है तो कच्चे आम को खाने से यहां परिशानिया दूर हो सकती है इसमें मौज़ुद fibers, constipation की तकलीप को भी कम करने में मदद करते है तीसरा benefit शरीर के रोग प्रतिरोधक, शमता याने immunity को बूस्ट करता है कच्चा mango चोथा benefit कच्चे आम में मौज़ुद naisin cardiovascular system को मजबूत करता है जिससे वृदय संबन्दित समस्याय भी कम होती है पाच्वा benefit कच्चे आम का सेवन पाचन दंद्र आखों में सुजन डाइरिया जैसी समस्यायों में भी आराम पहुचाने का काम करता है नेक्स्ट benefit कच्चे आम के खाने से गर्ववती morning sickness जैसी समस्या को भी फेस कर सकती है लेकिन जैसे कहं हमें पता है कोई भी चीज यदि हम ज़ादा मातरा में खाते है तो वहां नुकसान देह भी हो सकती है कच्चे आम का सेवन यदि अधिक मात्रा में किया जाए तो पेट में एठन गैसेस की समस्या भी हो सकती है कच्चे आम के अधिक सेवन से शरीर में गर्मी बढ़ाने का काम भी हो सकता है इसलिए गर्भवती गर्भावस्ता में फर्स्ट ट्राइमेस्टर में इसे ना खाये तो ही बेतर है फिर भी आपको कच्चे आम का सेवन करने से पूर्व एक बार आपके डॉक्टर की सला भी जरूर लेनी है कच्चे आम का उपयोग आप कई प्रकार से कर सकती है जैसे आप कच्चे आम का अचार बना कर सेवन कर सकती है लेकिन ध्यान रहे अचार में नमक आपको इस्तमाल नहीं करना है या कम मात्रा में इस्तमाल करे कच्चे आम का मुरब्बा बना कर भी आप स्मॉल कॉंटिटी में उसका सेवन कर सकती है या फिर आम की चटनी भी आप बना सकती है या आम का पना भी आप बना कर पी सकती है फिर से एक बात ध्यान रखे कि आपको इसे सेमित मात्रा में संतुलित मात्रा में ही खाना है और फ्रिक्वेंसी कम रखनी है साथ ही आपको पूरा ध्यान देना है आपके गर्भस्त शिशु पर, आप उसे mentally और physically fit and healthy बना सकती है गर्भा अवस्ता में, इसके लिए आप सीख सकती है उसे कैसे बनाना है सुन्दर, सुधरोड, तेजस्वी असद कुनों से परिपुर्ण, यहाँ पॉसिबल होता है संजी आप मुझे वाट्सेप तथा कॉल भी कर सकती है तो हसते रहें मुश्कुराते रहें एंज़ॉइ कीजिए प्रेगनसी का हरक्षण संजीवन गर्वसंसकर के साथ धन्यवाद झाल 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 झाल